बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बना desi style chicken pasta. तो जी हाँ जनाब, desi style chicken pasta की रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है। तो चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सबसे पहले डालेंगे कढ़ाई में चार खाने के चम्मच ऑयल। ये चला गया। अब इसी के साथ मैं शामिल कर दूँगी बारीक कटी प्याज आधा कप। ये चली गई। अब इसे हाई फ्लेम पे इतना फ्राई करेंगे कि ट्रांसपेरेंट कलर आ जाए इसमें। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी सी हमारी प्याज फ्राई हो रही है। बस यही कलर हमें चाहिए, इससे ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे इसे। इसी के साथ मैं शामिल कर दूंगी 300 ग्राम बोनलेस चिकन है मेरे पास, क्यूब्स में कट करके रखी हुई थी, ये शामिल कर दी। अब इसको अच्छी तरह भूनेंगे कलर वाइट आने तक। साथ ही मैं शामिल कर दूँगी वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब अच्छी तरह हाई फ्लेम पे इसे भून लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी सी हमारी चिकन भुन चुकी है। अब इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। वन टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, वन टीस्पून पिसा धनिया, हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून पिसी लाल मिर्च, वन टीस्पून ही नमक जाएगा इसमें। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी शामिल कर सकते हैं। ये डालने के बाद मैं एक मिनट के लिए इसे अच्छी तरह भून लूँगी। ये हो गया। अब मैंने चार टमाटर थे मेरे पास, उनको अच्छी तरह ग्राइंड कर लिया, दो से तीन हरी मिर्चें साथ में डाल के। तो ये डाल के अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे। अब मैं इसे ढक के रख दूँगी कम से कम पाँच छः मिनट के लिए हल्की आंच पे। तो चलिए पाँच मिनट हो गए, अब चेक करते हैं इसे। ये देखिए माशाल्लाह से टमाटरों का पानी सारा खुश्क हो गया है, चिकन भी हमारी अच्छे से गल चुकी है। ये देखिए माशाल्लाह से चिकन अच्छी सी पक गई है, टूट रही है आराम से। अब मैं इसमें शामिल करूँगी वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून ही इसमें मैंने चिकन का पाउडर शामिल कर दिया है, इससे बड़ा अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। तो ये लाजमी शामिल करेंगे। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे एक दफ़ा। ये देखिए माशाल्लाह से कितना मज़ेदार सा मसाला चिकन का तैयार हो गया है। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी पास्ता जो बॉईल करके रखा हुआ था, 400 ग्राम का पैकेट था मेरे पास, उसको जो पैकेट के पीछे तरीका लिखा हुआ था उसी तरीके से बॉईल किया अच्छी तरह। तो अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी सारा पानी निकाल के, साथ साथ मिक्स करते जाएंगे। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये सारा पास्ता शामिल करने के बाद मैंने थोड़ा सा हरा धनिया शामिल कर दिया वन टेबल स्पून के करीब इसमें, ताकि अच्छा सा देसी टच आ जाए इसमें। ये देखिए माशाल्लाह से कितना कलरफुल और कितना मज़ेदार सा हमारा पास्ता तैयार हुआ है। आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें से थोड़ा सा धनिया मैंने और ऊपर से डाल दिया गार्निश के लिए। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लिया है। तो देखिए माशाल्लाह कितने मज़ेदार सा, कितना अच्छा सा हमारा पास्ता तैयार हुआ है। आप लोगों ने इसे ज़रूर ट्राई करना है। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाअल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।